Hello everyone, hello standard third. आज हम इस हिंदी के सेशन में पढ़ेंगे जो आपकी चैप्टर नंबर एट की जो एक्सरसाइज है, जो चैप्टर ड्रामा था एक बंदर बाट, आज हम उसकी एक्सरसाइज को ही पढ़ेंगे। लड़ाई झगड़ा, यहाँ से इस चैप्टर की एक्सरसाइज है वो स्टार्ट होती है। फर्स्ट है दोनों बिल्लियों के बीच झगड़ने की जड़ क्या थी, तो पता है दोनों को भूख लगी थी और रोटी खानी थी। उनके झगड़ने का हल कैसे निकाला गया, तो बंदर ने कहा था ना मैं नाप तोल कर दूंगा, इस तरह। तुम किस किस से साथ अक्सर झगड़ते हो, तो आपको ये लिखना है कि जिससे आप झगड़ते हो। अक्सर हम किसके साथ झगड़ते हैं, खेल में हम आउट हो जाते हैं तब। झगड़ते समय तुम क्या क्या करते हो, जब तुम किसी से झगड़ते हो तो तुम्हारा फैसला कौन करवाता है, तो अक्सर मम्मी करवाती है। झगड़ने के समय क्या करते हो वो देखो आपको लिखना है, आप क्या करते हो आपको ही पता होगा। देखो नेक्स्ट एक्सरसाइज झूले। लेह में लोग एक दूसरे से मिलने पर एक दूसरे को झूले कहते हैं। मिलने पर दोनों बिल्लियों एक दूसरे को नमस्ते कहती है। तुम इन लोगों से मिलने पर क्या कहती हो? तो देखो जब दोनों बिल्लियाँ मिली तो एक दूसरे को नमस्ते किया। जैसे हमारे घर पर कोई आता है तो हम भी करते हैं। तो आप अपने फ्रेंड को हाय कहते हो, शिक्षक को क्या कहते हो, हेलो मैम कहते हो और गुड मॉर्निंग विश करते हो। तुम्हारी दादी को क्या कहते हो, नमस्ते कहते हो। तुम्हारे बड़े भाई और बहन को भी आप क्या कहते हो वो भी आपको लिखना है। अब पता लगाओ तुम्हारे साथी कक्षा में कितने अलग-अलग तरीकों से नमस्ते कहते हैं। तो कोई गुड मॉर्निंग विश करता है, कोई अपने से जो भगवान होते हैं उसका नाम लेकर बताता है, तो इस तरह होता है। अब जो नेक्स्ट है वो है तुम्हें क्या लगता है, अगर बंदर बीच में नहीं आता तो तुम्हारी तुम्हारी राय में रोटी किस बिल्ली को मिलनी चाहिए थी? तो ऑफ कोर्स रोटी है वो सफ़ेद बिल्ली को ही मिलनी चाहिए थी, क्योंकि उसने ही पहले उसको खाने के लिए सजेस्ट किया था, इसलिए। बंदर ने बिल्लियों से यह सवाल क्यों पूछा होगा कि उन्होंने रोटी एक आंख से देखी थी या दोनों आंखों से, एक टांग से जपड़ी थी या दोनों टांगों से, क्योंकि बंदर है वो अपनी चालाकी करना चाहता था, इसलिए रोटी खाना चाहता था। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज है बंदर बाट। कहानी का शीर्षक बंदर बाट क्यों है? क्योंकि हमें पता है कि ड्रामा के बीच में ये बंदर आ जाता है और ड्रामा पूरा चेंज हो जाता है। तुम नाटक को क्या नाम देना चाहोगी? तो हम ये भी कह सकते हैं बिल्लियों का झगड़ा। उसके अलावा हम कह सकते हैं और भी कह सकते हैं बंदर की चालाकी। जो शीर्षक तुमने दिया है उसे सोचने का कारण बताओ। तो ये शीर्षक हमें इस तरह देते हैं क्योंकि ड्रामा बेस्ड देते हैं, कहानी कुछ ऐसी है, नाटक कुछ ऐसा है, इसलिए। अब देखते हैं माप तोल। बंदर ने रोटी बराबर बांटने के लिए तराजू का इस्तेमाल किया था। तराजू का इस्तेमाल चीज़ों को तोलने के लिए करते हैं। नीचे दी गई चीज़ों में से किन चीज़ों को तोल कर खरीदा जा सकता है? तो देखो, हम आ, किसको तोल सकते हैं? केले को तोल सकते हैं, फिर किताब को नहीं तोल सकते, वाटरमेलन को तोल सकते हैं, ऑरेंज जैसा है उसको भी हम तोल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम तोल कर खरीद सकते हैं। तोलते वक्त एक पलड़े में तोली जाने वाली चीज़ रखी जाती है और दूसरे में तोलने के लिए बाट। बाट किस धातु या चीज़ का बना होता है? तो शायद बाट है वो किस धातु का बना है तो हम शायद आयरन का भी हो सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज। बाट तोले जाने वाली चीज़ों का वजन बताता है। वजन किलोग्राम या ग्राम में बताया जाता है। पता करो बाजार में कितने किलोग्राम या ग्राम बटे मिल सकते हैं। फल वाले, सब्जी वाले या परचून की दुकान से पता कर सकते हैं। तो वो किलो के भी होते हैं, फाइव हंड्रेड के भी होता है। तो ऐसे जो है वो बाट होती है। फिर नेक्स्ट है, वाह क्या खुशबू है। बिल्लियों को रोटी की महक आ रही थी। जो हमें पता है कि ड्रामा में बिल्लियाँ बिल्लियों को ये रोटी की महक आ रही थी। फर्स्ट है, तुम्हें किन किन चीज़ों की पकने की महक अच्छी लगती है? तो हमें कोई घर पर अच्छी सब्ज़ी बनती है तो उसकी महक अच्छी लगती है। और किन किन चीज़ों की महक आती है जो खाने से जुड़ी नहीं है, जैसे साबुन की सुगंध, जूती की पॉलिश की गंध आदि। तो हमें परफ्यूम की भी स्मेल गमती है, फ्लावर की फ्लावर की भी गंध हमें पसंद होती है। तो इस तरह आपको यहाँ लिखना है। अब आगे है आगे पीछे नेक्स्ट एक्सरसाइज। मुझे महक रोटी की आती। इस वाक्य को इस तरह भी लिख सकते हैं, मुझे रोटी की महक आती। तुम भी इस तरह नीचे दिए गए वाक्यों के शब्दों को आगे पीछे करके लिखो।
तो उसी खोज में मैं भी निकली, तो मैं भी उसी खोज में निकली। रखी मेज पर है वो रोटी, वो रोटी मेज पर रखी है, हम ऐसे भी बोल सकते हैं। डरती थी उस तक जाने में, मैं जाने में उस तक डरती थी। मैं ले जाने तुझे न दूँगी, तुझे मैं न ले जाने दूँगी। जो पहले देख हक उसका है रोटी पर, रोटी पर उसका हक है जिसने उसको पहले देखा है। तो आप इस वाक्य को इस तरह भी लिख सकते हो। अब जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो है एक और बंटवारा। तो देखो, अगले दिन दोनों बिल्लियों का एक तरबूज मिला। दोनों सोचने लगी इस तरबूज को कैसे बांटा जाए। तभी फिर से बंदर आ गया। आगे क्या होगा? तो फिर से हम लिख सकते हैं कि बंदर ने ऐसे तरबूज को ऐसे नाप तोला होगा, बाद में बिल्लियों को डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस किए होंगे, फिर उसने फिर से थोड़ा सा तरबूज खा लिया होगा और बिल्लियों के पास कुछ भी नहीं आया था। ये भी हम इस तरह इस क्वेश्चंस में लिख सकते हैं। अब देखते हैं आगे। कटो बिल्ली बगीचे में अपने भाई बहनों के साथ खेल रही थी। इतने में बंदर ने उसकी तस्वीर खींच ली। तस्वीर देखकर बताओ इनमें से कट्टो बिल्ली कौन सी है? तो देखो कट्टो बिल्ली की तस्वीर, तो यहाँ इसमें से आपको देखो फाइंड करना है कि कट्टो बिल्ली की तस्वीर शायद ये हो सकती है। अब देखते हैं नेक्स्ट। देखो ये क्या है? मुखौटा यानी कि मास्क। ये एक बिल्ली का मास्क है ना, दिखाई दे रहा है ना आपको। यहाँ क्या इंस्ट्रक्शन है आपके लिए वो भी देखते हैं। बच्चों से ऐसा ही मुखौटा बनाने के लिए कहे। इसी प्रकार से अन्य जानवर के मुखौटे बनाए जा सकते हैं। इन मुखौटों को पहनाकर उनसे अभिनय करवाए। देखो आपको ऐसे बिल्ली का मास्क बनाना है, उसके अलावा दूसरे जानवर के भी मास्क है वो बनाने है। तो आप फिर आपको उसकी एक्टिंग करनी है। तो ये अपनी फ्री, तो ये आप अपने फ्री टाइम में कर सकते हो। अब देखते हैं एक कहानी है। कहानी का नाम है देखो अकल बड़ी या भैंस। क्या होता है? आफती के शहर में एक पहल पहलवान भी रहता था। एक दिन वह आफती से बोला, तुम भले ही अक्ल में बड़े हो लेकिन ताकत तो मुझमें अधिक है। क्या हुआ? एक शहर था और एक आदमी था और इस आफंती को देखो बोलता है, ये है आफंती और ये है पल एक पहलवान आदमी। ये आदमी इसको क्या बोलता है कि तुम भले बड़े हो अक्ल में लेकिन मैं तुमसे शरीर में यानी कि बॉडी में लड़ाई करने के लिए तो तुमसे ज़्यादा बलवान हूँ, ताकत में हो। तो आगे देखो क्या होता है। अच्छा, पर यह तो बताओ तुम्हारे अंदर कितनी ताकत है? तो फिर यह आफंती है इस पहलवान आदमी को पूछता है कि बताओ तो तुम्हारे अंदर ताकत कितनी है? तो ये देखो पहलवान आदमी क्या बताएगा, मैं पाँच क्विंटल की चट्टान को सिर्फ एक हाथ से उठाकर आसमान में उछाल सकता हूँ। तो ये आदमी तो कहता है कि मेरे में तो इतनी ताकत है कि एक बड़ी चट्टान उठा सकता हूँ और आसमान के इसको फेंक सकता हूँ। अच्छा आओ मेरे साथ, देखते हैं कौन अधिक ताकतवर है। तो फिर ये आदमी जो अक्ल वाला इस पहलवान को बोलता है कि चलो देख लें दोनों में से सबसे ज़्यादा ताकत आखिर है किसकी। आफती पहलवान को शहर की चारी दीवारी के पास ले गया और बोला, देखो ये आफंती है, वो इस पहलवान आदमी को सारी दिशा में से ले जाता है और क्या कहे और क्या कहेगा वो तो हम नेक्स्ट सेशंस में इस कहानी को कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए इतना ही। Till then have a nice day to all.